जैसे हमारी उम्र बढ़ती है तो सभाविक है कि हमारी शरीर पर भी चर्वी बढ़ती है और कुछ ऐसी पार्ट्स पर शरीर की ऐसे अंगू पर हमारे चर्वी बढ़ती है जिस पर हमारा ध्यान नहीं जाता है या हम कर्ण कम नहीं कर पाते हैं जैसे हमें पता नहीं होता है कि उनकी exercise क्या होती है जिसके कारण वो धिरे-दिरे बढ़ती जाती है और यह बहुत ही शरीर पर बहुत ही भगधापन लगता है उस चर्वी को हम कम कैसे करें कई पार्ट्स होते हैं जिस पर हमारे हम क्या करते हैं वोकिंग करते हैं नॉर्मल मैं वोकिंग करता हूं या मैं इत स्पेशल धान देना पड़ता है या स्पेशल कुछ exercise या योगाशन करना पड़ता है इस हमारी कमर पे चर्वी होती है यह वाली पीछे की side होती है साइड में होती है सलवटे पढ़ जाती है चर्वी से जो बहुत ही बद्धा लगता है खासकर महिलाओं के लिए तो क्योंक योगा पोज लेके आई हूँ जो एक बिगनर से तरीके से लेके आई हूँ ना कि मैं कोई hard exercise नहीं लेके आई हूँ योगा योगा पोज है जो normal अपन करते है उनका अगर आप reputation भढ़ाते जाओगे तो आपके शारीर के अंग पे फरक पड़ेगा इसे पहले यह दिया आप योगा नमबर वन में क्या करते हैं अपन जनरली हम सब जानते हैं कि मतलब पोज भी हमें पता होता है लेकिन यह नहीं पता होता कि किस पोज से किस हमारे शरीर के किस अंग पे प्रभाव पड़ता है इस तरीके से मैं बैठी हूँ इसी तरीके से बैठे रहेंगे और फिर आपको हाथ को यू लेके जाना है इस तरीके से सांस को भरते वे हाथ को उपर करना है पांच कांट करें वहां तक आप फोल रखें एक दो तीन चार पांच सांस छोड़ते वे हाथ को नीचे लाना है इस तरीके से दूसरे हाथ से करना है इससे आप फिल करेंगे कि आपके साइड से स्ट्रेचिंग हो रही है एक, दो, तीन, चार, पाँच हाँच छोड़ते हुए हाथ को नीजे करेंगे वापिस से ऐसे ही करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच एक, दो, तीन, चार, पाँच हाँच छोड़ते हुए हाथ को नीजे एक, दो, तीन, चार, पाँच एक, दो, तीन, चार, पाँच मैंने कम रेपिटिशन बताई है आपको इसकी एक हाथ से आपको पाँच-पाँच बार करना है और फिर जो भी मैं योगा पूज बताती हूँ उसका एक राउंड लेने के पस्चाथ अगर आपकी शारीरी कैपिसिटी है तो आप दूसरा राउंड भी ले सकते हैं यानि कि तू-टू आप सेट्स कर सकते हैं दूसरा जो अपना पोज है दूसरी पोज में हम इस तरीकी से वजराशन में बैठेंगे वजराशन में बैठने के पस्चाथ आपको क्या करना है इस हाथ से इस पैर के अंगुठे को पीछी से पकड़ना है यूँ और ऐसे करना सांस भरते भी करेंगे सांस छोड़ते वापिस लाएंगे ऐसे यह एक्सेट हो गया अपना सांस छोड़ेंगे कि ऑप अपना अपना हो गया या नहां एपना करेंगे इस वाएंगे इस लाएंगे वाएंगे वाह वाएंगे पांच एक साइड में आपको हाथ से लेना है पांच दूसरी साइड में लेना है यानि कि आपको टोटल दस बार करना है और जूसरा राउंड भी आप ले सकते two sets में आप करें इसमें क्या होता है ज्यादा बहुत ज्यादा exercise से कम ठकावट होती हो और आपके जो side fat है उसमें आप खुद फील करेंगे, मैसूस करेंगे ऐसा कि इसमें स्ट्रेचिंग होती है और यहां पे हलका हलका जब आप कंटीनू रखेंगे तो पैन सा होने लग जाता और जिस बोडी पार्ट पे हमारे ऐसे पैन या वहां पे फील होता है, हमें मैसूस होता है, यानि कि वहां की च चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, जोदा, पंद्रा, शोला, 17, 18, 19, 20, इस तरीकी से आप अपने रेप्टेशन को बढ़ा सकते हैं, नेक्स्ट है, अंगूठी को पकड़ें, टोको, एक पर से सांस भरते हैं, उपर करें, कोशिस करें ऐसे जुकें, जिससे आपका साइड में स्ट्रेचिंग हो, 5 सेकंड तक होल्ड कर रखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, वापिस ही करें, सांस भरते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, मैं से टेक्निक्स बता रही हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, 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 पाँच, प्रोस लेक्स को टच करना हाथ से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, ताथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, देरा, जोधा, पंद्रा, शोला, शत्रा, ठारा, उन्नीस, बीस, यह योगा पोज है, वह आपको मॉर्निंग में करना है, और खाली पेट करना है, आज का सिसेन आपको पैसा लिखा, कमेंट बक्स में जरूर लिखें, अगले सेशन में फिर मिलते हैं, ऐसे ही किसी टोपिक्स के साथ में, तब तक के लिए, नमस्कार.